फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जबड़े में जो दर्द की समस्या है वो काफ़ी आम लोगों में पाई जाती है, तो उसके रिलेटेड हम घर बैठे ऐसे कौन से माउथ ओपनिंग एक्सरसाइजेज है, ऐसी कौन सी फिजियोथेरापी है कि जिसकी मदद से अगर किसी को जबड़े में दर्द है या तो TMJ की प्रॉब्लम है तो उसमें घर बैठे उनको आराम मिल सके, राहत मिल सके। फ्रेंड्स, मैं doctor Mitul Sojitra, अगर आपने जबड़े में दर्द से जुड़ी हमारी फर्स्ट वीडियो जिसमें हमने सारे जबड़े में दर्द के कारण, उसके क्या क्लिनिकल इलाज हो सकता है और क्या होम केयर टिप्स है, अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, तो आप खास करके वो वीडियो ज़रूर देखें। अब चलो करते हैं शुरुआत। अब पहले समझते हैं कि जबड़े में जो दर्द है वो कहाँ से शुरू होता है। तो कमिंग टू दिस स्लाइड, जो अपने कान का आगे का पोर्शन रहता है, यहाँ पे, यहाँ से हमारी माउथ ओपनिंग यानी कि मुंह खुलने और बंद करने की मूवमेंट का जॉइंट आता है। तो अगर ये जॉइंट में कुछ भी गड़बड़ है तो उसके हिसाब से सिर का भाग का दर्द होना, या तो जबड़े का पोर्शन का दर्द होना, या तो कान के पीछे वाले पोर्शन का दर्द होना, ये सारे जबड़े में जो दर्द है वो हो सकते हैं अगर जो जॉइंट है उसमें कोई भी प्रकार का प्रॉब्लम आ गया है तो। तो अब समझते हैं कि ये जो जबड़े में दर्द हो रहा है उसके क्या एक्सरसाइजेस है। Coming to the exercise number one which is neck rotation. Neck rotation यानी अपनी जो गर्दन है उसकी मूवमेंट देना। कैसे देना है? पहले will start with clockwise rotation. ऐसे करके आप क्लॉकवाइज अपनी नेक को पांच से दस बार घुमाए, बाद में एंटी क्लॉकवाइज ऐसे आप कर सकते हैं, जैसे कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। पहले नेक रोटेशन है, बाद में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज करने के बाद आगे और पीछे झुकना है, जैसे कि ऐसे आगे, बाद में फिर से पीछे, फिर से आगे और पीछे। तो ये फ्रंट और बैक मूवमेंट आपको पांच से दस बार करना है। बाद में साइड बाय साइड यानी कि टुवर्ड्स लेफ्ट और राइट। तो ये करने से क्या होता है कि अपने जो जबड़े के जो मसल्स है उसमें एक पॉजिटिव स्ट्रेच आता है कि जिसकी मदद से मसल्स का ब्लड सप्लाई धीरे धीरे करके बढ़ता है और जो भी इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स या तो जो सूजन के जो कण रहते हैं वो धीरे धीरे करके कम होते हैं, ऑक्सीजन का सप्लाई ज़्यादा मिलता है और ऐसे धीरे धीरे पॉजिटिव स्ट्रेच के हिसाब से अपना जो भी जबड़े का मस्क्यूलर पेन है उसमें धीरे धीरे आराम मिलता है। तो नेक रोटेशन में पहले क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन, बाद में राइट लेफ्ट और आगे और पीछे के गर्दन की मूवमेंट, ये हमको पांच से दस बार करना है। अब जो ये नेक रोटेशंस गर्दन की मूवमेंट है वो आप दिन में दो बार कर सकते हो, एक सुबह को और शाम के टाइम पे। अब coming to the next important exercise जो है isometric exercise. Isometric exercise में आप क्या कर सकते हो, तो सबसे पहला उसमें चिन टक एक्सरसाइज आता है कि जैसे आप फोटो में देख रहे हो ऐसे हमको अपनी दो फिंगर है वो चिन के या दाढ़ी के आगे के पोर्शन में रखना है और चिन को ऐसे पीछे की तरफ प्रेस करना है ऐसे। खास करके ध्यान रहे कि ये एक्सरसाइज करने के टाइम पे आपके मुंह है उसमें वन फिंगर टाइप का स्पेस यानी कि इतना मुंह खुला होना चाहिए, और बाद में दो फिंगर ऐसे दाढ़ी के आगे रख के चिन को प्रेस करना है। ये जो प्रेशर है उसके हिसाब से अपने जॉइंट के ऊपर, अ, मसल्स को एक स्ट्रेच मिलेगा। खास करके ध्यान ये रखना है कि ये लगातार कुछ सेकंड्स तक नहीं करना है। किसी को ऐसा होगा कि दो से पाँच सेकंड में यहाँ दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा, तो आप शुरू शुरू में खाली पाँच सेकंड ही करिए और पाँच से दस सेकंड से शुरुआत करके धीरे धीरे आप उसको बीस से तीस सेकंड तक लेके जा सकते हो। लेकिन खास करके एक चीज़ याद रखें कि जैसे ही आपको कुछ भी दर्द या तो ऐसा कुछ डिस्कम्फर्ट हो रहा है, इस चीज़ को डिसकंटिन्यू करना है। धीरे धीरे करके आप ज़्यादा सेकंड तक कर पाओगे जैसे जैसे मसल्स में रिकवरी आएगी उससे। Coming to the another important set of exercise which is another type B of isometric exercise. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट exercise है, माउथ ओपन करके अपने जितने भी फिंगर्स है उसको आप ऐसे रख के स्टेबल कर सकते हैं। जैसे कि किसी का मुंह खाली दो उंगली खुल रहा है तो ऐसे मुंह पूरा खुला करके ऐसे आप फिंगर को होल्ड करें। इसकी मतलब जैसे धीरे धीरे करके उसको एक पॉजिटिव स्ट्रेच मिले और धीरे धीरे करके आपको आराम मिल सके। ये exercise भी अगेन किसी को पाँच सेकंड में अगर यहाँ डिस्कम्फर्ट होना स्टार्ट हो जाता है तो शुरू शुरू में खाली पाँच सेकंड करें, बाद में धीरे धीरे आप उसको ज़्यादा कर पाओगे। ये जितने भी isometric exercise है जो नेक रोटेशन के बाद में बता रहा हूँ, वो आप हर दो घंटे में एक बार रिपीट कर सकते हैं, यानी कि पूरे दिन में छः से सात बार उसको रिपीट्स करना है ये सेट्स को। उसमें जैसे हमने समझा फिंगर वाला माउथ ओपनिंग वाला exercise, बाद में दूसरे exercise की अगर मैं बात करूं तो मुंह पूरा खुला रखना है, जैसे कि आपका मुंह है एक या दो उंगली खुला रखे और बाद में ऐसे अपने थंब से दाढ़ी के नीचे रख के प्रेशर एग्जर्ट करना है। मुंह खुला ही रखना है और ऐसे अपवर्ड प्रेशर एग्जर्ट करना है कि जिससे यहाँ पे आपको फोर्स, अ, मसल्स के ऊपर आएगा। इसमें भी शुरू शुरू में आपको अगर जबड़े की प्रॉब्लम है तो पाँच दस सेकंड में दर्द होगा, लेकिन धीरे धीरे करके आप उसको तीस चालीस सेकंड तक कंटिन्यू कर सकते हो। एक ऐसा अभी लेटरल exercise है कि जिसमें आपको मुंह को साइडवेज यानी कि राइट और लेफ्ट जबड़े को लेके जाना है, जैसे कि ऐसे ऐसे। तो अगर हम टुवर्ड्स राइट साइड लेके जाते हैं तो ऐसे ऐसे आपको दो फिंगर से उसको सपोर्ट करके प्रेस करना है, इसलिए यहाँ पे आपको थोड़ा पॉजिटिव प्रेशर और खिंचाव पता चलेगा। ऐसे लेफ्ट साइड जबड़े को लेके जाना है और यहाँ से प्रेस करना है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा प्रेशर लगेगा। तो ये सारे जो एक्सरसाइजेस है, बाद में चिन का exercise हुआ, माउथ ओपनिंग और या तो लेटरल वाला ये एक्सरसाइजेस और जो नेक रोटेशन है वो शुरू शुरू में आपको पहले पाँच या दस सेकंड से स्टार्ट करना है। बाद में जितने भी isometric exercises है जो मुंह खुला रखने वाले या तो फिंगर प्रेशर वाले, वो आप धीरे धीरे करके तीस चालीस सेकंड तक कर सकते हैं। अ, जो isometric exercises है वो दिन में छः से सात बार रिपीट करें और जो नेक रोटेशन है वो सुबह और शाम को दिन में दो बार करें। ये चीज़ लगातार करने से आपको डेफिनेटली आपका फ़र्क महसूस होगा, धीरे धीरे करके आपकी जबड़े की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। उसके लिए क्या मेडिसिन ले सकते हैं, जबड़े के प्रॉब्लम होने के क्या क्या कारण है और उसके लिए कौन सी आप होम केयर टिप्स में ध्यान में रख सकते हैं, उसका वीडियो भी आई बटन पे आ जाएगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने समझा कि ये माउथ ओपनिंग एक्सरसाइजेज और फिजियोथेरापी की मदद से आप कैसे जबड़े में अपने जो दर्द का प्रॉब्लम है उसका घर पे बैठे ही उपचार कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। This is doctor Mitul Sojitra signing off.